Barasat ka Mausam, बरसात का मौसम की कहानी, पिंकी का साहसिक संघर्ष, गाँव की कहानी। बरसात का मौसम था। आसमान में काले बादल छाए हुए थे और हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। गाँव के लोग अपने अपने घरों में दुबके हुए थे, पर बच्चों के लिए यह मौसम किसी त्योहार से कम नहीं था। छोटे छोटे बच्चे गलियों में कागज की नावें चलाते हुए दौड़ भाग कर रहे थे। इसी गाँव में पिंकी एक छोटी सी लड़की थी जो अपने माता पिता के साथ गाँव के एक छोटे से घर में रहती थी। पिंकी को बारिश का मौसम बहुत पसंद था। जब भी आसमान में बादल छाते, उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता। पिंकी का उत्साह आज भी पिंकी अपनी सहेलियों के साथ गाँव के पास बहती नदी के किनारे खेलने गई थी। बारिश की बूंदों में भीगते हुए सभी बच्चे हँसी खुशी से साथ खेल रहे थे। पिंकी ने अपनी सहेली सुषमा से कहा, सुषमा, देखो मेरी कागज की नाव कितनी तेज चल रही है। सुषमा ने हँसते हुए कहा, हाँ पिंकी, तुम तो हमेशा ही जीत जाती हो। Barasat ka Mausam. नदी और नाव। अचानक बारिश तेज हो गई और सभी बच्चे डर के मारे अपने अपने घरों की ओर भागने लगे। लेकिन पिंकी की कागज की नाव नदी में बहकर दूर निकल गई थी। पिंकी ने अपनी नाव को पकड़ने के लिए दौड़ लगा दी। उसकी सहेलियाँ उसे रोकने की कोशिश करने लगीं, लेकिन पिंकी ने उनकी बात नहीं सुनी। वह तेज बारिश में भीगते हुए नदी की ओर भागती चली गई। पिंकी का संघर्ष और साहस। नदी के पास पहुँचते पहुँचते पिंकी ने देखा कि उसकी नाव नदी के बहाव में बहती जा रही है। उसने बिना सोचे समझे नदी में छलांग लगा दी। नदी का बहाव तेज था और पिंकी को तैरना नहीं आता था। वह पानी में डूबने लगी। अचानक पास ही खेत में काम कर रहे रामू काका ने उसे देखा। वह तुरंत नदी में कूद पड़े और किसी तरह पिंकी को बाहर निकाला। रामू काका ने पिंकी को गाँव पहुंचाया। रामू काका ने पिंकी को सुरक्षित गाँव तक पहुंचाया। गाँव के लोगों ने पिंकी की इस हिम्मत की तारीफ की, लेकिन साथ ही उसे समझाया कि पानी में कभी भी बिना सोचे समझे नहीं कूदना चाहिए। पिंकी को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने सबके सामने माफी मांगी। उसकी मां ने उसे गले लगाते हुए कहा, पिंकी, तुम्हारा साहस सराहनीय है, लेकिन हमें हमेशा अपनी सुरक्षा का ध्यान रखना चाहिए। कहानी से सीख इस बरसात का मौसम। बच्चों की कहानी। इस घटना के बाद पिंकी ने हमेशा अपनी सुरक्षा का ध्यान रखने की कसम खाई। उसने सीखा कि कभी-कभी जो चीजें हमें आकर्षित करती हैं, वे हमें खतरे में डाल सकती हैं। हमें अपनी सुरक्षा और समझदारी का ध्यान रखना चाहिए। बरसात का मौसम उसके लिए अब भी प्यारा था, लेकिन अब वह पहले से ज्यादा सतर्क रहती थी। बरसात का मौसम, Barasat ka Mausam. उस दिन ने पिंकी और गाँव के बच्चों को एक महत्वपूर्ण सीख दी। साहस और समझदारी का सही संतुलन ही हमें सच्चे मायनों में सुरक्षित रख सकता है।
बरसात के बाद का वो इंद्रधनुष पिंकी के चेहरे पर हमेशा के लिए एक मुस्कान छोड़ गया।